ओके तो सीजन प्रीमियर का पहला मंडे नाइट रॉ का एपिसोड हो चुका है खत्म, जिसमें हमको न्यू टैग टीम चैंपियन भी देखने को मिल गया और डब्ल्यू ने एक फैटल फाइव पे मैच भी ऑफिशियल कर दिया क्राउन ज्वेल के लिए। तो अगर आपने आज का मंडे नाइट रॉ का एपिसोड नहीं देखा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं आपको पूरा शो डिटेल में बताता हूँ, बदले में बस आपको इतना करना है कि इस वीडियो को पूरा देखना है और अगर चैनल पर पहली बार आया तो इस वीडियो को लाइक करके अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइस जो शो की स्टार्टिंग है, आज वो सैमी ज़ेन करते हैं, वो रिंग में आते हैं, एक छोटा सा प्रोमो कट करते हैं जिसमें वो बताते हैं कि केविन ओवेंस कैसे स्मैकडाउन पे चले गए और कैसे अब वो उनके बिना अकेले हो गए हैं। पर अब उनका जो रन होने वाला है डब्ल्यू डब्ल्यू में, अब वो सोलो होने वाला है और उनके लिए थोड़ी और भी अच्छी बात है कि वो अपने आपको एक वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन के लेवल पे अब देख सकते हैं। अब सैमी ज़ेन इस पे ज्यादा कुछ बोल पाते हैं, एक लंबा प्रोमो कट कर पाते हैं, इससे पहले वहां पे उनको इंटरप्ट कर देते हैं जजमेंट डे। जजमेंट डे आते सबसे पहले फिन बैलर बोलते हैं कि भाई हम इस पूरे शो की सबसे बड़ी फ्रैक्शन है, पूरे डब्ल्यू डब्ल्यू की इस टाइम सबसे बड़ी फ्रैक्शन है, तो हम आज के मंडे नाइट रॉ की स्टार्टिंग करेंगे क्योंकि सीजन प्रीमियर है, तो तू कहां से आ गया? मतलब वो सैमी ज़ेन को बोल रहे होते हैं कि तू होता कौन है, शो की स्टार्टिंग करने वाला है, जजमेंट डे का हक है, जजमेंट डे ही शो की शुरुआत करेगी। फिर वो अपने टैग टीम चैंपियनशिप के मैच की बात करने लगते हैं कि आज वो टैग टीम चैंपियनशिप जीत जाएंगे, न्यू चैंपियन बन जाएंगे फिर से। ड्रू मैकेंटायर के बारे में भी यहाँ उन्होंने थोड़ी सी बात करी, बस खुल के नहीं करी, बस थोड़ा सा ऐसे एक दो शॉट लिए थे और उसके बाद वो सीधा सैमी ज़ेन पे आते हैं कि तुझे ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, अभी हम तेरे को यहीं खत्म कर देते हैं तेरा मामला। और फिर वो सैमी ज़ेन को ऐसे चारों तरफ से घेर लेते हैं और रिंग में उनको मारने के लिए चढ़ ही रहे होते हैं एप्रन पे। इतने में थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है, वहां पे मेन इवेंट जे ऊसो का, जे ऊसो भगते हुए आते हैं, उनके हाथ में दो चेयर होती है, एक वो सैमी ज़ेन को देते हैं और एक अपने पास रखते हैं। एंड ऑब्वियसली अब जे ऊसो आ गए, उनके हाथ में चेयर है, सैमी ज़ेन के हाथ में भी चेयर है, तो भाई जजमेंट डे को पीछे हटना पड़ता है, जजमेंट डे वहां से चली जाती है। बट लास्ट में एक छोटा सा अजीब सा मोमेंट होता है जब रिंग में जे ऊसो तो खड़े हैं बट सैमी ज़ेन जे ऊसो को छोड़ के वहां से निकल जाते हैं। ये मेरे को देख के थोड़ा सा अजीब सा लगा, मतलब जे ऊसो वहां पे उनको बचाने आए थे और सैमी ज़ेन ही वहां से निकल गए, मेरे को थोड़ा सा अजीब सा लगा है। खैर फिलहाल गाइस इसके बाद शो पे मैच होता है falls count anywhere match, Shinsuke Nakamura versus Ricochet. अब मैं इस मैच को भाई लिटरली वर्ड्स में डिस्क्राइब नहीं कर सकता, इतना कमाल का ये मैच था। सेथ रॉलिंस वर्सेस नाकामोरा वाला मैच अगर आपने देखा होगा, सेम वैसा ही मैच था ये, बस सेथ रॉलिंस वाला थोड़ा ज्यादा इससे बेटर था, बट ये भी बहुत ही कमाल का मैच था। बैक स्टेज भी हमको इनकी फाइट देखने को मिलती है, क्राउड के बीच में भी जाके ये लोग लड़ते हैं। इवन हमने रिकोशे को हाई फ्लाइंग मूव भी लगाते हुए देखा काफी ऊपर से, जैसे केविन ओवेंस ने लगाया था। और उस मैच के लास्ट में रिकोशे जो है वो टेबल के ऊपर गिर जाता है, फिर नाकामोरा अपना फिनिशर लगा के वन टू थ्री पिन करके जीत जाते हैं मैच, क्योंकि फॉल्स काउंट एनीवेयर मैच था तो रिकोशे को बाहर ही पिन कर दिया नाकामोरा ने। और इस मैच में जो विक्ट्री है वो नाकामोरा ले जाते हैं, बट मैच बहुत ही कमाल का था भाई ये। इसके बाद शो पे मैच आता है नटालिया वर्सेस पाइपर का, ठीक ठाक मैच था, बट बताने लायक इस मैच में कुछ है नहीं, बस इस मैच में जो विक्ट्री है वो पाइपर ले जाती है। इसके बाद गाइस हमको बैक से सैमी ज़ेन और जे ऊसो का एक सेगमेंट देखने को मिलता है, जहां सैमी ज़ेन जो है वो थोड़ी मतलब ऐसी कंप्लेंट सी कर रहे होते हैं जे ऊसो से कि केविन ओवेंस तुम्हारी वजह से वहां पे स्मैकडाउन पे चलेगा और तुम उनकी वजह से मंडे नाइट रॉ पे हो। मतलब थोड़ी ऐसे कंफ्यूजन सी देखने को मिल रही थी जे ऊसो और सैमी ज़ेन के बीच, जिसके चलते सैमी ज़ेन शो की स्टार्टिंग में जे ऊसो को रिंग से छोड़ के निकल भी गए थे। तो बस उसी को लेकर सैमी ज़ेन थोड़ी कंप्लेंट कर रहे होते हैं कि जैसे जे ऊसो उनको बचाने आए थे उनकी जगह केविन ओवेंस को होना चाहिए था, केविन ओवेंस उनको बचाने के लिए आते क्योंकि वो उनके पार्टनर है। हालांकि बाद में सैमी ज़ेन जाके सॉरी भी बोल देते हैं क्योंकि उनको लगता है कि भाई जे ऊसो की कोई गलती नहीं है, वो तो उल्टा बचाने ही आए थे उनको, सैमी ज़ेन को समझ में आता तो वो जाके बस सॉरी बोल देते हैं। जजमेंट डे का भी हमको एक सेगमेंट देखने को मिलता है बैक स्टेज, जिसमें थोड़ी बहुत ऐसा ड्रू मैकेंटायर वाली बातों के हिंट मिले, जहाँ पे डोमिनिक मिस्टीरियो रिया रिप्ली से पूछते हैं कि कहाँ हो तुम मतलब कहाँ बिज़ी रह रही हो आजकल? मतलब ऐसे थोड़े रेफरेंस ही देखने को मिल रहे थे हमको ड्रू मैकेंटायर के। खैर गाइस इसके बाद शो पे हमारे world heavyweight champion Seth freaking Rollins आते हैं। सेथ रॉलिंस रिंग में आते हैं, उनको थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है ड्रू मैकेंटायर के बारे में, इसलिए वो ड्रू मैकेंटायर को कॉल आउट करता है। ड्रू मैकेंटायर निकल के आता है रिंग में। सेथ रॉलिंस एक वीडियो क्लिप प्ले करते हैं, जिसमें ड्रू मैकेंटायर जो है वो रिया रिप्ले के साथ होते हैं बैक स्टेज जो कि उनकी काफ़ी वायरल भी हो रही थी पिक्चर। तो वही सेथ रॉलिंस दिखा के ड्रू मैकेंटायर से पूछता है कि भाई चल क्या रहा है मतलब तेरा क्या चल रहा है जजमेंट डे के साथ? जिसपे ड्रू मैकेंटायर बोलते हैं कि भाई तेरा इस बात से कोई लेना देना नहीं है, तू अपनी चैंपियनशिप से मतलब रख, तू ये देख कि तू अपनी चैंपियनशिप कैसे बचाएगा, इस बात से कोई तेरा लेना देना है नहीं, तू अपनी चैंपियनशिप पे ध्यान रख। फिर सेथ रॉलिंस ड्रू मैकेंटायर को समझाता है कि देख भाई जजमेंट डे ठीक जगह नहीं है, अगर तू उनके साथ जुड़ेगा तो तेरे को कहीं ना कहीं तेरा ही लॉस है, इसमें तू अकेला ठीक ठाक है बंदा। फिर ड्रू मैकेंटायर वही कि सेथ रॉलिंस तेरे को इस बात से मतलब नहीं होना चाहिए, तेरे को खुद से मतलब रख, मैं मेरा बिज़नेस है, मैं खुद देख लूँगा। ड्रू मैकेंटायर ब्लड लाइन पे भी एक दो शॉट लेते हैं कि ब्लड लाइन की वजह से आज वो चैंपियन नहीं है, वरना वो सेथ रॉलिंस जैसे चैंपियन है, उनसे भी ग्रेट चैंपियन होते हैं आज के टाइम में। सेथ रॉलिंस समझाते हैं कि भाई कब तक ब्लड लाइन की बातें लेके बैठा रहेगा, आगे बढ़ इस चीज़ से, ब्लड लाइन हो गया मामला खत्म हो गया ब्लड लाइन का, तू कहाँ पे एक ही चीज़ पकड़ के बैठा हुआ है। फिर सेथ रॉलिंस ड्रू मैकेंटायर को एक बात बोलते हैं कि जब क्राउन ज्वेल में तू हारेगा तो तेरे लिए सबसे बेस्ट चीज़ होगी, क्योंकि तेरे पास कोई ब्लेम करने के लिए नहीं होगा। मतलब कि सेथ रॉलिंस और ड्रू मैकेंटायर का मैच जो होने वाला है वो बिल्कुल फेयर मैच होने वाला, उसमें कोई भी दखल अंदाजी नहीं करेगा और ड्रू मैकेंटायर को Seth Rollins one on v one हराएँगे, इसलिए ड्रू मैकेंटायर के पास कोई ब्लेम करने के लिए नहीं होगा। इतना बोल के सेथ रॉलिंस वहाँ से चले जाते हैं। तो एक अच्छा खासा प्रोमो इनके बीच देखने को मिला हमें, जिसमें कि इनकी हाइप और बढ़ गई है क्राउन ज्वेल में होने वाले इनके मैच के लिए। इसके बाद गाइस शो पे Ludwig Kaiser versus Johnny Gargano का मैच होता है। अब इस मैच में क्या ही बोलूं यार, मतलब डब्ल्यू ने पता नहीं क्या ही बुक किया, क्या ही सोच के इस मैच को बुक किया कि सरप्राइजिंगली इस मैच में जो है वो लुडविग काइजर जीत जाते हैं। मतलब पिछले हफ़्ते जॉनी गर्गानो का रिटर्न हुआ है और आज के शो पे उनको हरवा भी दिया। मतलब भाई पता नहीं कौन सा माल फूक के डब्ल्यू ने इस मैच को बुक किया था जो लुडविग काइजर इस मैच के विनर बन गए। खैर इसके बाद शो पे नेक्स्ट मैच होता है Rhea Ripley versus Shayna Baszler. Match की बात करें तो मैच काफ़ी अच्छा चल रहा होता, देखने में मज़ा आ रहा होता क्योंकि दोनों सुपरस्टार एक दूसरे की टक्कर किया, दोनों ही हैवी हैवी सी रेसलर हैं। बट मैच की जो एंडिंग है वो कुछ इस तरह से होती है कि नाया जैक्स, रकेल रोड्रिगेज और जोई स्टार्क आके इन पे हमला कर देती है और आपस में सारे सुपरस्टार लड़ पड़ती हैं, जिसकी वजह से मैच का रिज़ल्ट तो नहीं निकल पाता, बट इन पाँचों के बीच एक अच्छा खासा मुकाबला सा देखने को मिल जाता है, जिसका रीजन भी हमको बैक स्टेज जाके पता चल जाता है जब Adam Pearce fatal five में मैच अनाउंस कर देते हैं रिया रिप्ली की चैंपियनशिप के लिए, जिसमें रिया रिप्ली अपनी चैंपियनशिप डिफेंड करेंगी against Nia Jax, Shayna Baszler, Zoey Stark and Raquel Rodriguez. तो मतलब अच्छा खासा एक मैच डब्ल्यू ने क्राउन ज्वेल के लिए ऑफिशियल कर दिया, जो कि देखने में काफ़ी मज़ा आने वाला, क्योंकि पाँच पाँच सुपरस्टार होने वाली है, वो भी इतनी हैवी हैवी, तो मैच तो पक्का देखने में मज़ा आने वाला है। इसके बाद का शो पे इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए मैच होता है गुंथर वर्सेस ब्रॉन्सन रीड। अब देखो इस मैच में गुंथर ने अपनी चैंपियनशिप तो रिटेन कर ली, बट भाई ब्रॉन्सन रीड ने जो इस मैच में परफॉर्मेंस दी है ना, वो लाइफ टाइम परफॉर्मेंस दी है भाई। मतलब इतने बढ़िया लेवल का मैच आज डिलीवर किया है ना ब्रॉन्सन रीड ने, इतने बढ़िया बढ़िया हमको मूव्स देखने को मिले। ब्रॉन्सन रीड को गुंथर पटकते हैं एप्रन के ऊपर, लास्ट में ब्रॉन्सन रीड ने बहुत ही क्लोज किक आउट भी किया। मतलब कुल मिला के एक बहुत ही पावर पैक मैच था जो कि देखने में काफी मजा आया। बट इस मैच में लास्ट में ऑब्वियसली भाई गुंथर को ही जीतना था, उन्हें अपनी चैंपियनशिप रिटेन करनी थी क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू का भी कोई प्लान नहीं है उनसे चैंपियनशिप लेने के। तो इस मैच में जो विक्ट्री है वो गुंथर ले जाते हैं और अपनी चैंपियनशिप रिटेन कर लेते हैं। बैक स्टेज हमको जेड कारगिल और बैकी लिंच के बीच भी एक फेस ऑफ देखने को मिलता है, बट इसमें ज्यादा कुछ होता नहीं है। और डब्ल्यू डब्ल्यू ने आज भी जेड कारगिल को सिर्फ बैक स्टेज ही दिखाया, उनको आज भी प्रॉपर शो पर नहीं लेकर आई डब्ल्यू डब्ल्यू। अब ना जाने पता नहीं कब W W officially Jade Cargill को शोज पर लेकर आएगी। फिलहाल गाइस इसके बाद आ जाता है हमारा शो का main event, Cody Rhodes and Jey Uso versus Damian Priest and Finn Balor for the W W undisputed tag team championship. Main event के हिसाब से डब्ल्यू डब्ल्यू ने काफी जबरदस्त मैच बुक किया, काफी अच्छा खासा मैच था। डबल स्पेयर भी हमको जे ऊसो की साइड से देखने को मिली और एक मूवमेंट था जब डेमियन प्रीस्ट ने कोडी रोड को उठा के अनाउंसर्स टेबल पे पटका था, वो भी बहुत शानदार मूवमेंट था। डोमिनिक मिस्टीरियो की इंटरफेरेंस भी हमको मैच की स्टार्टिंग से ही देखने को मिलती है, जिसको काउंटर करने के लिए सैमी ज़ेन आते हैं जो कि टेक डाउन करते हैं डोमिनिक मिस्टीरियो को। बट सैमी ज़ेन के आने के बाद भी इस मैच का जो रिजल्ट है वो बहुत शॉकिंग हो जाता है, जब जे ऊसो डबल स्पेयर लगाने के बाद स्प्लैश लगाने के लिए रिंग टॉप पे जा रहे होते हैं। इतने में पता नहीं कहां से Jimmy Uso आके सुपर किक लगा देते हैं जे ऊसो को और उनके रिंग के अंदर फेंक देते हैं, जिसका फायदा उठा के फिन बैलर जे ऊसो पे फिनिशर लगा के मैच जीत जाते हैं और फिर एक बार न्यू टैग टीम चैंपियन बन जाते हैं। और पता नहीं डब्ल्यू डब्ल्यू ने क्यों ही जे ऊसो और कोडी रोड को टैग टीम चैंपियन बनाया जब उनको इतनी जल्दी उनसे चैंपियनशिप लेनी थी। मतलब कुछ ही दिन का उनका ये रेन था और अचानक से उन्होंने चैंपियनशिप ले ली जे ऊसो और कोडी रोड से। और Jimmy Uso का आना तो भाई इतना ज्यादा शॉकिंग था ना, मतलब बहुत ही अनएक्सपेक्टेड था बिल्कुल। अब पता नहीं डब्ल्यू डब्ल्यू ने क्या ही सोच के इसको बुक किया, पर बहुत ही ज्यादा शॉकिंग मेन इवेंट था आज का। और अब हमारे न्यू टैग टीम चैंपियन है Damian Priest and Finn Balor. अब आगे पता नहीं कोडी रोड और जे ऊसो का क्या फ्यूचर होने वाला है भाई। डब्ल्यू डब्ल्यू ने तो उनसे चैंपियनशिप भी ले लिया, पता नहीं क्या ये एंगल निकलेगा उनका। और Jimmy Uso का जे ऊसो क्या करते हैं तो हमको आने वाले स्मैकडाउन पे पता चल ही जाएगा। फिलहाल ये वीडियो करते हैं खत्म, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे न्यू वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर।